आज हम बात करेंगे dogs का बेहोश हो जाना यानी कोलैप्स हो जाना। कई ऐसे केसेस आते हैं जहाँ पे डॉग अचानक गिर पड़ते हैं, बेहोश हो जाते हैं और हमें समझ में ही नहीं आता कि ये सिचुएशन क्या है और इसे कैसे टैकल करें। हाय, मेरा नाम है परवेज़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और आज हम डिस्कस करेंगे कि अगर आपका डॉग बेहोश हो जाए, कोलैप्स हो जाए तो उसे कैसे मैनेज करें। हम अपने इस चैनल में डॉग और डॉग की रोज़मर्रा की ज़िंदगी में आने वाली दिक्कतों से रिलेटेड टॉपिक पोस्ट करते हैं। आप हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स ज़रूर कीजिए ताकि हम इसे आपके लिए और भी बेहतर बना सकें। डॉग का बेहोश हो जाना कई वजह से हो सकता है और इसके कई सिम्टम्स होते हैं। सबसे पहला सिम्टम होता है बाहर ठंड होना। बहुत ज़्यादा ठंड के अंदर बॉडी खुद कोल्ड हो जाती है और इसकी वजह से भी डॉग बेहोश हो जाते हैं। दूसरी चीज़, अगर डॉग बहुत ज़्यादा गर्मी में है, बहुत ज़्यादा हीट में है, तब भी डॉग बेहोश हो जाते हैं, खासकर वो डॉग जिनके मज़ल शॉर्ट होते हैं। तीसरा केस, जब डॉग किसी ऐसी बीमारी से पीड़ित हो जिसके अंदर उसे फीट्स पड़ते हों, उसे दौरे पड़ते हों, ऐसे केसेस में भी डॉग बीमार पड़ जाते हैं। कुछ ऐसे केसेस होते हैं जहाँ पे डॉग का कोई ऑपरेशन हुआ होता है, सर्जिकल ऑपरेशन की वजह से उनके बॉडी के फ्लूइड्स लॉस हुए होते हैं, इसकी वजह से भी weekness में डॉग बेहोश हो जाते हैं। और कई केसेस में ऐसा भी देखा गया है कि डॉग की स्किन अंदर से नीली हो जाती है, उसका ऑक्सीडेशन, उसमें ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाती, ऐसे केसेस के अंदर भी डॉग बेहोश हो जाते हैं। हम कुछ मेडिसिन्स आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं, लेकिन जो भी आप मेडिसिन यूज़ करें डॉक्टर की सलाह और निगरानी के बिना ना करें। सेल्फ मेडिकेशन आपके लिए हानिकारक हो सकता है। ये वीडियो आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए है ताकि आपको पता चल सके कि इस बीमारी में होम्योपैथिक की कौन-कौन सी दवाएं यूज़ होती हैं। कैम्फोरा मदर टिंचर, ये कपूर से बनाई गई होम्योपैथिक दवा है, बहुत ही इफेक्टिव है जब बॉडी ठंडी हो जाए। और इसका दूसरा सिम्टम ये भी है कि बाहर भी ज़्यादा ठंड हो, इस केस में आपको 10 बूंदें थोड़े से पानी के अंदर आप दिन में तीन टाइम दें तो इसका बहुत अच्छा रिजल्ट होता है। दूसरी मेडिसिन है कार्बोवेज। यह मेडिसिन कोयले से बनाई गई मेडिसिन है और इसका असर भी उसी तरह से होता है, बिल्कुल ठंडा, बॉडी ठंडी हो जाती है, बॉडी के अंदर से फ्लूइड्स लॉस हो जाते हैं। यह आप दो से तीन बूंदें दिन में तीन टाइम दें, इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। यह कोलैप्स की रामबाण दवाई है। अगर डॉग को फीट्स आते हैं, दौरे पड़ते हैं, इसकी वजह से उसकी बॉडी अकड़ जाती है, अकड़ने की वजह से डॉग बेहोश हो जाता है। ऐसे केस के अंदर कुप्रम मैट बहुत ही अच्छी मेडिसिन है और इसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा है। ये आप दो से तीन बूंदें तीन बार दें।
अगर आपका डॉग सनस्ट्रोक की वजह से, धूप की वजह से, हीट स्ट्रोक की वजह से बेहोश हुआ है तो ग्लोनिनम बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। यह मेडिसिन आप उसे दो से तीन ड्रॉप दिन में तीन टाइम दीजिए उसकी रिकवरी के लिए। अगर डॉग का कोई ऑपरेशन हुआ है या उसका कोई एक्सीडेंट होने की वजह से उसकी बॉडी से फ्लूइड्स लॉस हो गए हैं, ब्लड का लॉस होना, बहुत ज़्यादा हीट स्ट्रोक की वजह से वाटर का लॉस होना, तो स्ट्रॉन्टियम कार्ब बहुत ही अच्छी मेडिसिन है इस केस के लिए। वेरेट्रम आल भी बहुत अच्छी मेडिसिन है ऐसे केसेस के लिए जहाँ पे बॉडी के इम्पॉर्टेंट फ्लूइड्स लॉस हो जाते हैं, जैसे पानी का लॉस हो जाना, इलेक्ट्रोलाइट का लॉस हो जाना या ब्लड का लॉस हो जाना। मेरे पास अक्सर कॉल आते हैं, खासकर विंटर्स में भी, कि सर हमारे डॉग का टेम्परेचर गिर गया है, नीचे जा रहा है, तो क्या करें। कपूर का मदर टिंचर और कार्बोवेज तो बहुत ही अच्छी मेडिसिन है और ये आप हमेशा अपने ध्यान में रखिए कि बॉडी टेम्परेचर अगर डाउन होता है तो ये दोनों मेडिसिन रामबाण मेडिसिन है, आप किसी भी डॉक्टर की सलाह के साथ में इन्हें ले सकते हैं। अगर फिर भी आपको मेरी राय चाहिए तो आप मेरे नंबर पे मैसेज कर सकते हैं। कृपया कॉल ना करें क्योंकि मेरे बिज़ी होने की वजह से मैं कॉल कभी-कभी नहीं उठा पाता। आपके मैसेज का जवाब मैं जल्द से जल्द देता हूँ। Thank you for watching our channel. अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स ज़रूर कीजिए। Thank you.